यस, तो लास्ट क्लास में हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ ली थी और extraction of iron की हमने वीडियो भी देखी थी। इस डायग्राम को ब्लास्ट फर्नेस कहते हैं। समझते जाना ध्यान से ना, रटने वाला काम है, मैं याद भी करवाने की कोशिश करूंगा, पूरा रटना भी है। हाँ, in this diagram it is clear कि हमने इस डायग्राम को ब्लास्ट फर्नेस बोला था और बेसमर प्रोसेस कहते हैं। इस डायग्राम में ये जो चिमनी जैसा बना है ना, ये एग्जॉस्ट के लिए है और एग्जॉस्ट में कौन-कौन सी गैसेस हैं, CO and CO2। ऊपर से ये होल ड्रिल है जिसमें आप ओर, लाइमस्टोन एंड कोक डालते हो। कोक मतलब carbon, coke means carbon, ore मतलब आपका हेमेटाइट और लाइमस्टोन सी ए सी ओ थ्री। अब क्या होता है, जब ये ऊपर से नीचे जाएगा तो यहाँ पे अलग-अलग जोन में अलग-अलग टेम्परेचर मेंटेन किए हुए हैं। जैसे सबसे नीचे काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर है, फिर कम, फिर कम, फिर कम, इस तरह से। और ये रिडक्शन वाइज है, अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग काम होता है। अब देखो क्या होता है, पेपर में ये रिएक्शंस ही लिखनी पड़ेंगी आपको। सी ए सी ओ थ्री ये लाइमस्टोन होता है, और आपका ये रहा आयरन ओर, और एंड कोक मतलब कार्बन, कार्बन बीच में डाली हुई है, जैसे आपको कार्बन दिख रही है। तो अगर पेपर में आए explain extraction of iron in blast furnace और बेसमर प्रोसेस, तो आप ये डायग्राम बनाइए और उसके बाद ये पांच रिएक्शन लिखनी है बस, इससे ज्यादा कुछ नहीं लिखना। और रिएक्शन बहुत आसान है, टेम्परेचर कंडीशन याद हो जाएंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो रिएक्शन देखो, सबसे पहले कैल्शियम कार्बोनेट है, इसको हीट किया, हीटिंग इफेक्ट यहाँ से आया, तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू में बन ग-, बन गया और सी ओ टू गैस बन के निकल जाएगी। फिर आयरन ऑक्साइड और सी ओ, ये सी ओ कहाँ से बना, जो ये आपने कोक डाली ना कार्बन, तो इसके बीच में जाके सी ओ टू और सी ओ भी बनती है, तो सी ओ इसके साथ रिएक्ट करेगी और इसे रिड्यूस कर देगी और आपको मिलेगा मैग्नेटाइट। क्या मिलेगा, मैग्नेटाइट। ठीक है, तो अब यहाँ पे मैग्नेटाइट हो गया, ये मैग्नेटाइट सी ओ से रिएक्ट करेगा और आयरन ऑक्साइड बन जाएगी, इसे कहते हैं फेरस। अच्छा एक चीज मैं बता दूं, यहाँ पे वर्ड यूज हुआ ना फेरस, तो एक मिनट वेट करो, मैं आपको फेरस और इसका मतलब समझा देता हूँ क्या होता है। देखो ध्यान से समझना और ब्रेन में डाल लेना इसको, वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे आयरन है तो आयरन ना दो फॉर्म में मिलता है, F E two plus and F E three plus. जो बड़ा चार्ज, जो छोटा चार्ज होता है ना, इसे रस कहते हैं, जैसे फेरस रस। जो बड़ा चार्ज होता है उसे रिक कहते हैं, जैसे फेरिक, जो मैंने अंडरलाइन किया। इसी तरह से कॉपर भी दो फॉर्म में मिलता है हमें, C U plus and C U two plus. अब टू प्लस बड़ा हो गया, बस ये ध्यान रखना जो छोटा होगा ना रस, उसे बोलेंगे क्यूप्रस और इसको क्या बोलेंगे, क्यूप्रिक। तो इस तरह से आप ध्यान रखना। जैसे मैंने बोला Fe ओ तो ये टू प्लस है, मैंने बोला Fe two O three तो ये थ्री प्लस है, ये फेरिक ऑक्साइड है, ये फेरस ऑक्साइड है। Take care of this concept, very very important. अब चलते हैं इसी में आगे।
तो ये रिएक्शन हुई, बर्निंग ऑफ कोक हुआ, CO2 बना, ये यहाँ से C यहाँ पे दोबारा जुड़ेगा और आयरन लिक्विड फॉर्म में अलग हो जाएगी। तो ये जो नीचे आयरन है ना, लिक्विड फॉर्म में आयरन है। अब जो ये आपने CaCO3 डाला था, ये स्लैग है। स्लैग जो है इम्प्योरिटीज के साथ जुड़ जाती है, क्योंकि इसके बीच में ओर के अंदर आपकी सिलिकेट या सैंड इम्प्योरिटी होती है, उसके साथ जुड़ जाएगी और स्लैग बनाएगी। स्लैग का रोल होता है कि मोल्टन आयरन के ऊपर एक लेयर बनाना, जिससे उस आयरन की दोबारा किसी के साथ ऑक्सीडेशन ना हो, और लोअर लेयर से टैप लगी होती है, इसको अलग कर लेते हैं और ये ऊपर से आप अपना स्लैग अलग कर लेते हो। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपके यहाँ पे हो रही हैं, तो याद करना ही पड़ेगा, मैं जितना मर्जी समझा दूं। अब एक बार मैं दोबारा समझाता हूँ कौन कौन सी रिएक्शन याद करनी है। देखो सबसे पहले ना आप रिएक्शन ये लिखेंगे, ये वाली Fe3O, Fe2O3 plus CO give Fe3O4। तो मैं बोल रहा हूँ उसको समझते जाओ। Fe3O4 पहली रिएक्शन ये, Fe3O4 को CO से ट्रीट किया तो ऑक्सीजन कम हो गई, यानी रिडक्शन होनी शुरू हो गई, FeO बना फेरस ऑक्साइड। फिर उसके बाद ये वाली फेरस ऑक्साइड की कार्बन से रिएक्शन हुई, आयरन बन गया मोल्टन। तो ये नीचे जो मोल्टन आयरन है ये यही वाला है मोल्टन आयरन। तो ये अभी प्रॉपर प्योर नहीं है, ये मतलब प्योर है काफी बट उतना नहीं है, प्योरेस्ट फॉर्म नहीं है, तो इसे पिग आयरन कहते हैं। उसके बाद दो रिएक्शन और लिखोगे, एक ये वाली CaCO3 ये बनेगा और SiO2 से जुड़ के स्लैग बनेगा। तो आपने टोटल, अ, पाँच रिएक्शन लिखनी है। देखो मैं एरो दे रहा हूँ कहाँ कहाँ पे, वन ये वाली, टू है ना, ये वन टू बिल्कुल ऊपर वाली छोड़ दो, वन टू और ये थ्री और उसके बाद ये दो, पाँच। ये सी और ओ टू वाली तो लिखने की जरूरत ही नहीं है। तो फटाफट ये पाँच रिएक्शंस को याद कर लो, मैं रैंडमली दो तीन बच्चों से सुनूँगा और फिर मैं आगे चलूंगा। हाँ, molten iron is heavier than from the molten slag. The two liquids are periodically tapped off. मतलब जैसे जैसे हम ऊपर से डालते जाएँगे ये भर जाएगा, तो इसको अलग करते रहते हैं और एक्सट्रैक्शन का तरीका है। और इस कंसेप्ट से जो हमें आयरन मिलता है उसे कहते हैं पिग आयरन। अब ये पिग आयरन क्या होता है अगली स्लाइड में समझाता हूँ। The molten iron tapped off from the furnace in solidified into blocks called pigs, और कहते हैं इसको पिग आयरन। तो ये आसान है, कुछ भी नहीं है, बस ये रिएक्शंस आपको ध्यान रखनी है, वो थोड़ा सा रटना पड़ेगा। अब हम चलते हैं आगे। देखो अब यहाँ पे ध्यान से, लाइमस्टोन इज आल्सो डिकम्पोज, तो ये तो हमने कर ही लिया था। CaCO3 decompose होता है to form CaO, which removes silicate impurity SiO2 in the form of slag. The slag is molten state and separate out from iron. क्योंकि ये लाइटर होता है तो आयरन के ऊपर आ जाएगा, तो इस तरह से होता है। The iron obtained from blast furnace और Bessemer process contain 4% carbon, ये याद रखना, एमसीक्यूज वगैरह में पूछ सकते हैं। 4% कार्बन एंड मैनी इम्प्योरिटीज, कौन सी? सल्फर, फास्फोरस, सिलिकॉन, मैग्नीज, ये सारी इम्प्योरिटीज हैं और ये जनरली नॉन मेटल इम्प्योरिटी हैं, गैस की फॉर्म में निकल जाएँगी। This is known as pig iron and cast into variety of shape. तो यहाँ पे आपको पता चल गया पिग आयरन क्या होता है। तो अगर आपसे पेपर में पूछें what is pig iron, तो आप बोलो पिग आयरन होता है जो ब्लास्ट फर्नेस में हमें मिलता है और उसमें कार्बन फोर परसेंट होता है और उसके अंदर कुछ इंप्योरिटीज भी होती हैं। कौन सी इम्प्योरिटी है? S P sulphur phosphorus silicon manganese तो ये पिग आयरन है और पिग आयरन को हम अलग अलग शेप दे सकते हैं, जिसे कहते हैं cast into variety of shapes अब यहाँ से अलग अलग शेप देने पे एक नाम आता है कास्ट आयरन। कि अब ये कास्ट आयरन क्या है? तो ध्यान रखना, पहला क्वेश्चन बना पिग आयरन। अब क्वेश्चन बनेगा what is cast iron तो what is cast iron देखो लिखा हुआ है cast iron is different from pig iron and is made देखो कैसे बनता है made by melting pig iron with scrap iron scrap iron होता है जो वेस्ट फॉर्म ऑफ़ आयरन होती है स्क्रैप जो बोल रहा है वो एंड कोक साथ में कार्बन मिलाते हैं यूजिंग हॉट एयर ब्लास्ट मतलब उसी तरह से हीट करते हैं। तो it has slightly lower carbon content ऐसा करने से इसका कार्बन कंटेंट कम हो जाता है और इसे कहते हैं cast iron and is extremely hard and brittle काफ़ी हार्ड होता है और तोड़ने पे ब्रिटल है, टूट जाएगा। मतलब काफ़ी प्रेशर लगाएँगे तो बेंड नहीं होगा, ब्रिटल हो जाएगा, टुकड़ों में टूट जाएगा। तो ये याद रखना है, इसमें कुछ भी कोई खास नहीं है। Pig iron cast iron pig iron four percent होता है और एक्सट्रैक्शन वाले प्रोसेस में जो पहले आयरन मिलता है वो है। कास्ट आयरन क्या होता है? पिग आयरन में स्क्रैप आयरन और कोक मिला दिया, कोक मतलब कार्बन, और उसको हीट किया वैसे ही तो उसका कार्बन कंटेंट कम हो जाता है और ये हार्ड एंड ब्रिटल हो जाता है और इसे कहते हैं कास्ट आयरन। इतना हमें समझ में आ गया। अब एक और नाम है रॉट आयरन, फर्दर रिडक्शन, मतलब उसके बाद फर्दर हीट करते हैं। तो रॉट आयरन और मेलेबल आयरन, ये आयरन है ना मेलेबल, मेलेबल आयरन का इंडस्ट्री में यूज होता है। तो ये सारी प्योर फॉर्म ऑफ़ आयरन नहीं है। तो पेपर में अगर सेपरेटली क्वेश्चन आए name pure form of iron, तो आंसर हो जाएगा हमारा रॉट आयरन। अब देखो रॉट आयरन और मेलेबल, मेलेबल होता है जिसकी शीट बने, है ना, या वायर्स भी आप बना सकते हो, डक्टाइल होंगी। Iron is the purest form of commercial iron. तो कमर्शियल आयरन जो प्योरेस्ट फॉर्म जिसे मानते हैं वो है रॉट। क्यों मानते हैं? क्योंकि इसकी शीट्स बन सकती हैं और शीट बन सकती है तो उसका आप काफी यूज कर सकते हैं। And is prepared from cast iron by oxidizing impurities in reverberatory furnace. अब आपको याद है रिवर्बरेटरी फर्नेस जो मैंने आपको वीडियो दिखाई थी, वीडियो के एंड में उसको फर्दर हीट करते हैं एक कंटेनर में डाल के, तो वही समझ लो फर्नेस ही होती है एक तरह से, जहाँ पे आयरन को दोबारा से हीट किया जाता है बाद में। Reverberatory furnace lined with hematite and this hematite oxidizes carbon to carbon monoxide. ये रिएक्शन दिखाया हुआ है, कार्बन ने ऑक्सीजन निकाल दिया और और भी इंप्योरिटीज निकल गई। And limestone is added as a flux and sulfur, silicon and phosphorus are oxidized and passed into the slag. The metal is removed and freed from slag by passing through the rollers. Roller का यहाँ पे वही मतलब है, जैसे वहाँ पे टैप जैसा कुछ था ना, तो यहाँ पे उन्होंने कुछ स्लोपिंग बनाया होगा कि उसके बाद वो स्लोप से उसको रोल डाउन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको समझने वाली या कोई पेपर में आने वाली तीन चीजें हैं जो आती हैं पेपर में। सबसे पहला आता है what is pig iron, ठीक है। तो पिग आयरन होता है जो ब्लास्ट फर्नेस से हमें मिलता है इनिशियली, उसमें फोर परसेंट कार्बन और बाकी इंप्योरिटीज होती हैं। दूसरा क्वेश्चन बनता है what is cast iron.
लिख लेना बेटा साथ साथ। Cast iron is different from pig iron and it is made by mixing scrap iron and coke. Coke मतलब कार्बन, और इसमें कार्बन कंटेंट 3% के करीब होता है। फिर what is wrought iron, तीसरा क्वेश्चन बनता है। Wrought iron is a purest form of iron and is also called malleable iron and it is commercially very important. कैसे बनता है ये? कास्ट आयरन से बनता है बाय ऑक्सीडाइजिंग इम्प्योरिटीज। मतलब जो आपका कास्ट आयरन है ना, कास्ट आयरन में ये इम्प्योरिटीज होती हैं, तो इस इम्प्योरिटी को निकाल दो तो प्योर फॉर्म और मैलेबल हो जाता है, यानी ब्रिटलनेस उसकी खत्म हो जाती है और मैलेबल हो जाता है, डक्टाइल हो जाता है, आप उसको बेंड कर सकते हो, फ्लेक्सिबिलिटी टाइप में आ जाता है। तो ये क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जाएँगे। अब मैं आपको दे रहा हूँ दो मिनट, जरा इन तीनों को याद कर लो और मैं एक एक करके कुछ बच्चों से पूछूँगा, सबसे तो नहीं पूछूँगा, एक एक करके आप लोगों से पूछूँगा और आगे चलूँगा। ठीक है जी। The extraction of zinc from zinc oxide, the reduction of zinc oxide is done using coke. The temperature in this case is higher than that in case of copper. तो ये कॉपर से कंपेयर कर रहा है कि कॉपर से ज्यादा टेम्परेचर मिलता है। अच्छा, आपको यहाँ कुछ नहीं करना, आपकी जस्ट टेंथ वाली नॉलेज है कि कार्बन से जिंक ऑक्साइड को हम रिड्यूस कर सकते हैं, that's it, और कुछ नहीं है इसमें, कोई पंगा नहीं है। आगे चलता हूँ, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना हमने इस पे, जस्ट ध्यान रखना है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आपको यहाँ पे स्क्रीन पे जो नजर आ रहा है ना कॉपर वाला, ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये थोड़ा सा बोरिंग लगता है बच्चों को क्योंकि ये याद रखने वाला है। तो मैं आपको ये बोरिंग ना लगे इसके लिए बैकग्राउंड बना देता हूँ, फिर उसके बाद मैं इसको समझाता हूँ। देखो बैकग्राउंड क्या बनती है इसमें, समझना जरा ध्यान से कि हमने कॉपर को एक्सट्रैक्ट करना है, ध्यान से समझना, हमने कॉपर एलिमेंट को एक्सट्रैक्ट करना है। तो जो कॉपर है ना वो कॉपर सल्फाइड की फॉर्म में मिलता है हमें, मतलब मोस्टली सल्फाइड ओर। तो सल्फाइड ओर की होती है रोस्टिंग, याद आ गया होगा आपको। रोस्टिंग करेंगे तो कॉपर ऑक्साइड बनेगा, फिर कॉपर ऑक्साइड की हम रिडक्शन कर देंगे तो हमें मिल जाएगा कॉपर, प्योर कॉपर। और आपको और प्योर कॉपर चाहिए तो कॉपर प्लेटिंग कर दो, याद आ गया ना, रिफाइनिंग, कॉपर रिफाइनिंग, जिसमें anode impure, cathode pure, current pass करोगे तो इस तरह से आपने टेंथ में भी पढ़ा हुआ है कॉपर प्लेटिंग, गोल्ड प्लेटिंग, इस तरह से। तो ये मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और इसकी लेयर मोटी हो जाएगी, that's it. तो आपको मैंने एक बैकग्राउंड बनाया जो आपको समझ में आए। जब हम इसे पढ़ेंगे तो एक वर्ड और यूज होगा जिसे हम बोलेंगे कॉपर मैट। कॉपर मैट, अभी कॉपर मैट में क्या बताया हुआ है कि जो कॉपर को हम एक्सट्रैक्ट करते हैं तो इसमें ना आयरन इम्प्योरिटीज भी होती हैं कॉपर सल्फाइड के साथ। तो हम इसको हीट करते हैं रिएजेंट डाल के, जिससे आयरन ऑक्साइड और SO2 निकल जाए और कॉपर जो हमें मिले हम उसको इस तरीके से उसे सेपरेट कर पाएँ। तो पेपर में सेपरेटली पूछा जाता है व्हाट इज कॉपर मैट। तो अब मैं आपको जब समझाऊँगा तो I hope अब आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने कोशिश की कि मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बना दूँ इसका। तो लो देखो, मैंने फिर से बताता हूँ मैंने क्या बैकग्राउंड बनाने की कोशिश की मैंने बोला कॉपर की ओर होती है जो कॉपर सल्फाइड की फॉर्म में मिलेगी, उसकी रोस्टिंग की जाती है। तो रोस्टिंग करके कॉपर ऑक्साइड मिल जाएगा। अब हमें कॉपर चाहिए तो उसकी रिडक्शन करेंगे तो कॉपर मिल जाएगा, और प्योर चाहिए तो रिफाइनिंग करेंगे। तो ये एक नॉर्मल सा जो कंसेप्ट आपको पता है। फिर जो कॉपर है, कॉपर के साथ इम्प्योरिटीज होती हैं, आयरन और इसके साथ ये वाली, तो इस इम्प्योरिटीज के साथ में इसे कॉपर मैट कहते हैं। इसको सेपरेट करने का क्या तरीका है, हीट करते हैं। तो ऐसी प्रोसेस में हीट करेंगे तो आयरन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड निकल जाएगा और कॉपर को एक्सट्रैक्ट करने का मेथड हमें पता चल गया। तो अब थोड़ी सी थ्योरी है, सुनते रहना थोड़ा ध्यान से, बोर हो गए कोई बात नहीं, बट करना पड़ेगा, कोई हमारे पास मेथड है नहीं। लो जी देखो, अब ध्यान से समझना। Extraction of copper from cuprous, cuprous मतलब वन ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड। और ये क्यूप्रस ऑक्साइड कैसे बनेगा? जब आप सल्फाइड की रोस्टिंग करोगे, जैसे सल्फाइड है इसकी रोस्टिंग करोगे तो कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा ना, वही चीज है। देखो जरा ध्यान से, मैं पढ़ूँगा ध्यान से, नोट करने को जब बोलूँगा नोट भी कर लेना। देखो जी, ये ग्राफ व्राफ की हमें जरूरत नहीं है क्योंकि हमें एलिंगम डायग्राम ऑलरेडी पता है, चाहिए ही नहीं हमें। यहाँ से शुरू होता है। पेपर में आए एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर बताओ, तो एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर में सबसे पहला वर्ड आएगा कंसंट्रेशन ऑफ ओर। तो हम सल्फाइड ओर लेते हैं, C U two S sulphide ore is concentrated by froth flotation. हमें ऑलरेडी पता है कि जो सल्फाइड है उसको फ्रोथ फ्लोटेशन से सेपरेट करते हैं, इंप्योरिटी वहीं रह जाएगी। फिर रोस्टिंग करेंगे, रोस्टिंग करेंगे तो ऑक्सीजन मिलेगा, कॉपर ऑक्साइड और SO2 निकल जाएगा। अब मुझे ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन निकालना है तो रिडक्शन करेंगे तो कॉपर मिल जाएगा, CO अलग, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक प्रोसेस है जो फॉलो करते हैं। अब देखो इसके बाद स्मेल्टिंग को पढ़ते हैं। स्मेल्टिंग इन एक्चुअल प्रोसेस, अब ये तो एक उन्होंने बता दिया कि इस तरीके से हम फॉलो करते हैं। एक्चुअल में क्या होता है आप जरा समझो ध्यान से, एक्चुअल में समझना ध्यान से, ये है बेसिक प्रोसेस जो होना ही होना है, फॉलो करना है। एक्चुअल में क्या होता है, copper is produce in the form of copper matte, मतलब जो कॉपर ओर है वो कॉपर मेट की फॉर्म में मिलती है, नाम दिया है कॉपर मेट। अब कॉपर मेट का मतलब क्या है, copper matte means C U S, C U two S and F E O, जो मैं आपको बता रहा था। Copper matte is charged into silica lined converter. Charge मतलब हीट करना, सिलिका लाइन्ड कन्वर्टर मतलब सिलिकेट डाल के, silicon oxide. Some silica is added and hot blast of air is blown, तो वही हीटिंग इफेक्ट करेंगे, तो इसका जो सिस्टम है फर्नेस में ही होएगा। Is blown to convert remaining F E S into F E O and C U S into C O two. मतलब जैसे हमारे पास सी यू एस है, इसको सी यू ओ बनाना है ना कॉपर ऑक्साइड, तो उसके लिए ऐसा कर रहे हैं। तो F E S O two से रिएक्ट हुआ, Fe ओ बना, फिर Fe ओ को सिलिकेट से रिएक्ट किया, स्लैग बन गया, ध्यान रखना स्लैग बन गया, ये एसिडिक अपना फ्लक्स है। फिर जो सी यू एस बना वो सी यू ओ में चेंज हुआ, सी यू ओ की रिडक्शन हो गई कॉपर के साथ या कार्बन डाल के कर लो तो सी यू सिक्स बना। तो ये मेन प्रोसेस है। अब उसके बाद आपको और प्योर कार्बन कॉपर चाहिए, जैसे कॉपर मिल तो गया यहाँ, अब आपको और प्योर चाहिए तो कॉपर प्लेटिंग कर लो। कॉपर प्लेटिंग मतलब इम्प्योर रॉड को एनोड बना दो, प्योर रॉड को कैथोड बना दो, करंट पास कर लो, इम्प्योरिटी नीचे सेटल हो जाएँगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं समझाने में कामयाब हुआ, बट जब तक आप याद नहीं करेंगे बात नहीं बनेगी। मैं एक बार दोबारा समझाता हूँ और दोबारा यहाँ से आपको दिखाऊँगा तो आपको फिर से अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो, जो हमारा कॉपर है वो कॉपर सल्फाइड की फॉर्म में मिलता है, साथ में इम्प्योरिटीज होती हैं आयरन ऑक्साइड, तो इसकी हम रोस्टिंग करते हैं तो कॉपर ऑक्साइड मिल जाएगा। रोस्टिंग के बाद रिडक्शन करेंगे तो ऑक्सीजन अलग और कॉपर हमें अलग मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो ये कॉपर मिला है ये हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं है, आपको हाईली प्योर चाहिए तो कॉपर प्लेटिंग करेंगे, जो आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है और मैंने पीछे भी पढ़ाया है। तो इसमें क्या होता है, कॉपर प्लेटिंग में एनोड इम्प्योर होएगा, एनोड पॉजिटिव टर्मिनल होता है, कैथोड नेगेटिव टर्मिनल होता है इस तरीके से, और इसको आप प्योरीफाई कर पाएँगे। तो इस ये पूछा भी नहीं जाता क्योंकि ये टेंथ से रिलेटेड है। अब पेपर में क्वेश्चन आता है कॉपर मेट क्या होता है, तो जो हमारी कॉपर ओर होती है उसमें दो चीजें होती हैं, F E S and C U S, जिसे कॉपर मेट कहते हैं। इसे सिलिका लाइन कन्वर्टर में हीट करते हैं ताकि इसका स्लैग बन जाए इम्प्योरिटी का और कॉपर की रोस्टिंग हो जाए। बस अब मैं फिर से पढ़ता हूँ, देखिए ध्यान से, अब आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल एकदम अच्छे से। कंसंट्रेशन फ्रोथ रोटेशन से करेंगे, रोस्टिंग ऑक्सीजन से करेंगे, फिर ऑक्साइड को रिड्यूस कर लेंगे। ये तो बेसिक प्रोसेस है और स्लैग बनाएँगे। अब एक्चुअल में क्या होता है, एक्चुअल में ये चीज है, ये एक्चुअल में copper is produced in the form of copper matte. What is copper matte? Copper matte contains CuS and FeO. Copper matte is charged into silica line converter, मतलब सिलिकेट होएगा। Some silic, क्योंकि ये फ्लक्स का रोल प्ले करने वाले हैं। Silica also added and hot blast air is blown, converting FeS into FeO and CuS, copper sulfide into copper oxide to a metallic copper. तो वही रिएक्शंस दी हुई हैं कि FeS का स्लैग बना दिया हीट करके और CuS की रिडक्शन ऑक्सीडेशन की, फिर उसकी रिडक्शन की। That's it. The solidified copper obtained has blister appearance. Blister appearance क्या होता है कि जब ये कॉपर बनता है ना तो जैसे लावा नहीं निकलता, लावा जमीन से निकलता है, वॉल्केनो जहाँ पे इरप्ट होती है, तो बिल्कुल उस तरह की इरप्शन शाइनिंग देता है, तो उसे कहते हैं ब्लिस्टर अपीयरेंस। फफोले से बन जाते हैं, फफोले से बनेंगे ऐसे उबलते हुए ना, तो ब्लिस्टर अपीयरेंस देता है, तो इसे हम ब्लिस्टर कॉपर भी कहते हैं। तो ये आपको अब याद हो जाना चाहिए। देखो जरा लास्ट लाइन पढ़ता हूँ, जरा आप ध्यान से देखो। The solidified copper obtained has blistered appearance due to evolution of SO2. तो पेपर में अगर क्वेश्चन आ जाए कि जब हम कॉपर को सिलिका लाइन कन्वर्टर में या ब्लास्ट वाले में ऑब्टेन करते हैं तो वो ब्लिस्टर अपीयरेंस क्यों देता है, तो हम ये बोलेंगे कि वहाँ पे एग्जॉस्ट बनता है SO2, और वो SO2 जब बाहर निकलता है कॉपर सरफेस को टच करके तो वो ब्लिस्टर जैसी शाइनिंग देता है, चमक रहा होता है, तो उसे कहते हैं ब्लिस्टर कॉपर। तो मैं आपको वीडियो भेजूँगा तो you would be able to you know get it. तो I hope जो मैं आपको समझा रहा था आप उसके आसपास पहुँच गए। अब आते हैं हम आगे। अब देखो एल्यूमिनियम, एक मिनट अ, बेटा, एनी अदर डाउट बेटा बोलो। ओके, अब हम चलते हैं आगे। तो अब जो हमारा टॉपिक नजर आ रहा है, हम नेक्स्ट क्लास में बेटा इस चैप्टर को ना खत्म कर पाएँगे। एक्चुअली आज अगर मैं आज ही दो मीटिंग लेता तो हो जाता, तो मुझे कुछ काम है। अब देखो यहाँ ध्यान से, extraction of aluminium from bauxite. अब मैं आपको कुछ याद दिलाता हूँ। आपको याद होगा कि जब मैं एल्यूमिनियम का प्रोसेस करा रहा था तो हमने सबसे पहले पढ़ा लीचिंग। याद आ गया आपको leaching? I hope so. Leaching में क्या होता है, हम ओर लेते हैं एल्यूमिनियम ओर, इसको NaOH से ट्रीट करते हैं तो हमारा लिक्विड फॉर्म बनता है, है ना, सोडियम एल्यूमिनेट। उस लिक्विड फॉर्म में CO2 पास करते थे तो उसकी पीपीटी बन जाती थी। पीपीटी को हीट करते थे तो एल्यूमिना अलग और वाटर अलग। अब ये जो एल्यूमिनियम है ना, ये अभी 100% प्योर नहीं है। अब हम चाहते हैं कि ये हमें 100% प्योर मिले, तो उसके लिए हमें करनी पड़ेगी इलेक्ट्रोलिसिस। इसी को पढ़ने जा रहे हैं अब, एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन, इसे कहते हैं Hall's process. This is called Hall's process. लो देखो जरा डायग्राम, आप डायग्राम देखो, मैं यहाँ पे आपको एक मिनट का ब्रेक दे रहा हूँ, जरा इसको पढ़ो देख के, है ना। तो ये इतना आप पढ़ो जितना आपको नजर आ रहा है। तो एक मिनट का ब्रेक दिया मैंने। क्या कह रहा है ये देखो, extraction of aluminium from bauxite. तो aluminium is extracted from bauxite by leaching, तो हमें ये मिलेगा। वो कह रहा है आपने पीछे पढ़ा हुआ है बेसिक कंसेप्ट में, तो लीचिंग करेंगे तो हमें A L two O three मिलेगा। पहले मैं आपको एक डायग्राम समझा दूँ। ये जो डायग्राम है ना, ये कॉपर प्लेटिंग जैसी डायग्राम है, बस फर्क ये है कि यहाँ पे हम एल्यूमिनियम प्लेटिंग कर रहे हैं, बट थोड़ा डिजाइन अलग है। समझना कैसे, ये स्टील बॉक्स है, इस तरह से स्टील बॉक्स है, ये टैप लगी है कि एल्यूमिनियम निकलेगी तो उसको निकाल के एल्यूमिनियम कलेक्ट कर लेंगे। ये जो ब्लैक ब्लैक बेस बनाया ना, ये ब्लैक ब्लैक, ये कार्बन कैथोड है, इसे कहते हैं कार्बन कैथोड, और ये होगा आपका, अ, नेगेटिव चार्ज। और ये जो इस तरह से चार रॉड्स दिखाई हैं, ये है एनोड, कार्बन एनोड। अब लिक्विड फॉर्म में मोल्टन एल्यूमिना लेते हैं, करंट पास करते हैं, तो जैसे ही करंट पास करेंगे तो एल्यूमिनियम आयंस बन जाते हैं, तो आयंस का चार्ज होता है पॉजिटिव और ये कैथोड का चार्ज है नेगेटिव, तो कैथोड इसको अपनी तरफ खींच लेती है, तो लिक्विड अमोनिया नीचे इकट्ठा, लिक्विड एल्यूमिनियम नीचे इकट्ठा हो जाता है और टैप खोल के निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सिर्फ एनोड और कैथोड रिएक्शन देनी है, that's it. और इसे हॉल्स इलेक्ट्रोलिसिस या हॉल्स हिरोल्ट प्रोसेस कहते हैं। अब मैं इसको समझाता हूँ, समझो।
Electrolytic reduction, Hall Heroult process, purified Al2O3 is mix, मतलब एल्यूमिना यहाँ पे डाला जो हमने पीछे करा था, साथ में हमने डाला सोडियम एल्यूमिनियम फ्लोराइड, इसको कहते हैं क्रायोलाइट। सोडियम एल्यूमिनियम हेक्साफ्लोराइड को कहते हैं cryolite, and C A F two calcium fluoride. तो पेपर में क्वेश्चन आता है what is the role of cryolite और सी ए एफ टू, तो इसका आंसर है lowers the melting point of mixture. जब आप ये यहाँ पे डालोगे और हीट करोगे तो ये डालने से ये जल्दी मेल्ट हो जाता है, यानी आपका कॉस्ट कम हो जाती है हीटिंग इफेक्ट की। Mixture and bring electrical conductivity, और उसकी कंडक्टिविटी इंप्रूव हो जाती है केमिकल डालने से। Fused mixture is electrolysed using graphite rod. जो कार्बन है ना, कार्बन को ग्रेफाइट कहते हैं, कार्बन एनोड, कार्बन कैथोड। अब देखो रिएक्शन, जैसे ही करंट पास किया तो क्या होगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड के आयन बन जाएँगे, aluminium ion and oxygen ion. Cathode होता है नेगेटिव चार्ज, तो कैथोड पे एल्यूमिनियम आयन अट्रैक्ट हो जाएगी और एल्यूमिनियम लिक्विड बनाएगी। एनोड पे कार्बन और ऑक्सीजन जुड़ के सी ओ टू बनाएँगे और ये एल्यूमिनियम नीचे इकट्ठी हो जाएगी। जब ये एल्यूमिनियम का लेवल बढ़ जाएगा तो टैप खोल के एल्यूमिनियम निकाल लेंगे। अब मैं इसे कोशिश करता हूँ आपको इसी के ऊपर कुछ लिख के समझाने की, तो समझो जरा कैसे होगा। जस्ट, uh, वेट अ सेकेंड। तो अभी मैं यहाँ पे आपको समझाता हूँ। ये मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया डायग्राम। अब मैं यहीं से समझाने की कोशिश करता हूँ, समझिए जरा ध्यान से। लो जी, आपके सामने ये विजिबल भी है। सी देखो यहाँ पे हुआ क्या, समझा रहा हूँ। तो ये आपका एक कंटेनर है, इस कंटेनर में यहाँ पे टैप लगा रखी है कि जब एल्यूमिनियम निकल जाएगा तो इस टैप को खोल के एल्यूमिनियम इकट्ठा कर लेंगे। अब ये इसके अंदर इस तरह से कार्बन रॉड लगी हुई है, कार्बन बेस। कार्बन बेस मतलब ये है आपका कैथोड, कार्बन कैथोड, कैथोड भी कार्बन है, ग्रेफाइट, और बीच में ग्रेफाइट की रॉड डाली हुई है और इसका चार्ज है नेगेटिव। तो नेगेटिव को कहते हैं एनोड और पॉजिटिव अपना पॉजिटिव को एनोड, नेगेटिव को कैथोड। और आपने इसमें दो चीजें डाली हुई हैं, तीन चीजें, A L two O three plus, uh, cryolite. Cryolite का फॉर्मूला है एन ए टू अपना A L F six, F six, ठीक है। अब जब आप इसमें इस तरह से करंट पास करते हैं तो करंट पास करते ही ये देखो ये एल्यूमिनियम और ये टूट गया, तो ये ए एल थ्री प्लस बन गया और ऑक्सीजन माइनस टू बन गया। तो जो ये एल्यूमिनियम है, ये एल्यूमिनियम नीचे की तरफ आ जाएगा क्योंकि एल्यूमिनियम का चार्ज पॉजिटिव है और ग्रेफाइट का चार्ज नेगेटिव है, तो एल्यूमिनियम नीचे की तरफ आएगा और एल्यूमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन गेन करके एल्यूमिनियम लिक्विड में चेंज हो जाएगा, तो यहाँ पे इकट्ठा होता जाएगा। और क्रायोलाइट का और इसका रोल क्या था कि मेल्टिंग पॉइंट कम करना और कंडक्टिविटी बढ़ाना, यानी करंट को पास करने में हेल्प करना। अब जो ये वाले कार्बन रॉड है ना, ये वाली, इस कार्बन रॉड का काम है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करना और CO2 की गैस निकाल देना बाहर। तो जब CO2 निकल गया बाहर तो नीचे क्या रह गया? नीचे सिर्फ एल्यूमिनियम रह गया। उस एल्यूमिनियम को आप बाद में सेपरेट कर लोगे, इसे कहते हैं हॉल्स हिरोल्ट मेथड। तो आज मैं बस इतना ही करा पाऊंगा क्योंकि आज मैं सेकंड मीटिंग नहीं लूंगा। तो अगली क्लास में ये चैप्टर खत्म करके हो सकता है मैं नया चैप्टर भी शुरू करूं। तो अभी हमारे जो एग्जिट टाइम है वो दो मिनट के आसपास रह गए हैं। तो अब आप इसे एक बार देख लो, कोई प्रॉब्लम है तो पूछो।